श्रीमत धूम रेमेडी इसमें आपका स्वागत है और हमाँ को बताएंगे कि चाय कभी भी थोड़ी से ठंडी करके पीने चीए खौलती चाय कभी ने पीने चीए आपको इससे साउधान हो जाना चीए भाप निकलती चाय पीने के शोकिन लोगों के लिए खासकती चितावनी है आप गर्मा गरम चाय पीकर ना स्वी भूजा की नली को जुमसा रहे बलकि कैंसर का खत्रा भी बढ़ा रहे और यह हम नहीं कह रहे हैं मिया यह संयुक्त राष्ट की कैंसर एजेंसी कह रही है रहे हैं कि जरूर कहा गया है कि इस अलर्ट में वो कॉफी नहीं है जो सामान अतापमान पर सर्व किया जाता है इंटरनेशनल एजेंसी फॉर रिसर्च आफ कैंसर के निदेशक जो है फिश्टुफर नामें उनका फिश्टुफर वाइल्ट उनका कहना है कि रिसर्च परिणाम से यह पता चला है कि अगर आप बहुत गरम पे पदात लेते हैं तो आपको गोजन पदात वाले नली में कैंसर हो सकता है इसके बहुत बड़ी वज़े है कि शरीर के सामान तापमान से ज़ादा गरम पे पदात कर लेना उन्होंने यह कहें कि कैंसर के कारण पर करीब एक हज़ार विग्यानिकों के अध्यनों की समिक्षा की और यह ने इसकर्स निकाला है अजनसी ने पहाए कि कोई भी पे पदात ऐसा नहीं है जिसमें कैंसर का अधी खत्रा दिखता हूँ लेकिन कुछ तत्र जरूर सामने आए अगर पे पदात को 65 डिग्री से ज़्यादा के तापमान पर लिया गया है तो उससे भूजन की नली में कैंसर होने के संभावना बढ़ जाती है इस सर्च हलां की भारत में नहीं किया गया है लेकिन चीन इरान टर्की दक्षिन अमेरिका में किया गया है जहां चाय और अन्य पेपदात बहुत गरम पीने का चलन है इस तरह 65 डिग्री से अधिक गरम होट विवर्जेज अगर कोई वेक्ति लेता है तो उसके भूजन की नली में कैंसर का जो खस्रा है वो बढ़ जाता है धन्यवाद आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंटी दिजिए धन्यवाद